डियर स्टूडेंट, आज की वीडियो में हम 30 डिग्री का और 45 डिग्री का एंगल ड्रा करना सीखेंगे by using ruler and compass. इससे पहले मैं एक वीडियो में जिसमें 60 डिग्री का, 90 डिग्री का और 120 डिग्री का एंगल ड्रा करना सिखा चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। चैनल को अगर पहली दफ़ा विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। How to draw angles of 30 degree and 45 degree by using ruler and compass. अभी हम जो है 30 डिग्री का और 45 डिग्री का एंगल ड्रा करना सीखेंगे कि compass और scale के साथ हम उसको कैसे ड्रा करते हैं। सबसे पहले आपने एक लाइन ड्रा करनी है, ए और बी नाम रख लें, जो भी नाम रखना चाहते हैं आप रख लें, ठीक है। ए के ऊपर एंगल भी ड्रा कर सकते हैं, बी के ऊपर भी ड्रा कर सकते हैं। तो मैं बी के ऊपर जो है एंगल 30 डिग्री और 45 डिग्री ड्रा करना सिखाऊंगा आपको by using scale and compass. तो इस एंगल को ड्रा करने के लिए सबसे पहले हमने 60 डिग्री का एंगल ड्रा करना है। तो 60 डिग्री का एंगल ड्रा करेंगे तो उसके बाद फिर हम 30 डिग्री का और 45 डिग्री का करेंगे। 60 डिग्री का एंगल कैसे ड्रा करते हैं, इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उसमें मैंने काफ़ी डिटेल से 60 डिग्री का एंगल ड्रा करना सिखाया। दोबारा सीख लेते हैं। मुनासिब सी compass खोल लें, ना ही बहुत ज़्यादा और ना ही बहुत ज़्यादा कम, ठीक हो गया। तो ये एक आपने आर्क लगानी है, ये मैंने एक आर्क लगा दी है, ठीक हो गया। तो अब आपने इसको compass को कम ज़्यादा नहीं करना। अब यहाँ पे इस लाइन को ये टच कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे रख के आपने यहाँ पे रख के एक आर्क लगा देनी है ये, ठीक है। ये जो आपने आर्क लगाई है ये 60 डिग्री का एंगल बन गया आपका यहाँ पे, क्योंकि हमने 60 डिग्री का एंगल यहाँ पे बनाना नहीं, हमने 30 और 45 का एंगल ड्रा करना है। तो 60 डिग्री के एंगल की लाइन अगर ड्रा करना चाहें तो यहाँ से ड्रा करके आप 60 डिग्री का एंगल भी बना सकते हैं, लेकिन हमने क्योंकि 30 और 45 डिग्री का एंगल बनाना है तो सबसे पहले जो हम 30 डिग्री का एंगल ड्रा करते हैं। अब जानते हैं कि यहाँ से एंगल शुरू हो रहा है और यहाँ से यहाँ से शुरू हो रहा है, यहाँ तक जो है वो 60 डिग्री का, ज़ीरो से शुरू होकर 60 डिग्री का, ज़ीरो और 60 डिग्री के दरमियान जो है 30 डिग्री आता है, यानी इस 60 डिग्री के एंगल को हाफ कर दें तो हमारे पास जो है वो 30 डिग्री का एंगल आ जाएगा। कैसे इसको हाफ करेंगे? ये आपके पास ज़ीरो डिग्री है, ये आपके पास 60 डिग्री है, तो एक आर्क जो है आपकी यहाँ पर रख के लगाएं आप, ठीक है। ये एक आप लगा आर्क लगा दी। अब compass को आपने हिलाना नहीं है और एक आर्क जो है आप यहाँ पे रख के लगा दें, ठीक है। ये आपका 60 डिग्री का जो एंगल है वो बाइसेक्ट हो गया। 60 डिग्री का जब एंगल बाइसेक्ट करेंगे तो वो आपके पास 30 डिग्री का एंगल ही बनेगा। कैसे इसको मैं, क्योंकि हमने ये 30 डिग्री का एंगल ड्रा करना है इसलिए मैं इसको ड्रा करके आपको दिखाता हूँ। ये आप ज़ीरो पे रखें, ठीक है, बी पे रखें, बी जहाँ से ये एंगल कट हो रही है वहाँ से आपने इसको गुजार देना है, ठीक हो गया। ये आपका ए बी, इसका नाम जो है आप सी रख लें, ये आपका 30 डिग्री का एंगल होना चाहिए। इसको मेजर कर लेते हैं। मेजर करने का तरीका मैंने आपको सिखाया हुआ है, ठीक है। ये बी के ऊपर क्योंकि हमने एंगल बनाया है तो ये हमारा जो है आप देख सकते हैं बिल्कुल एग्जैक्ट जो है वो 30 डिग्री का एंगल बन गया। यहाँ पे क्रॉस के ऊपर होना चाहिए और लाइन इस लाइन से टच करनी चाहिए, तो ये आपका 30 डिग्री एंगल बिल्कुल एग्जैक्ट मेजरमेंट आ गई है। तो ये आपने 30 डिग्री का एंगल ड्रा कर लिया। अब इसके बाद जो है हम नेक्स्ट जो हमारा है 45 डिग्री का एंगल ड्रा करेंगे, ठीक है। 45 डिग्री का एंगल ड्रा करेंगे, 30 डिग्री का हो गया। आप जानते हैं कि ये आपके पास 30 डिग्री का एंगल है, ठीक है, और ये आपके पास जो है 60 डिग्री का एंगल है। अब 30 और 60 डिग्री के एंगल को बाइसेक्ट दोनों को करेंगे क्योंकि दोनों के दरमियान जो है वो आपके पास 45 डिग्री आता है, क्योंकि 30 डिग्री में प्लस 50 डिग्री करें, ठीक है, तो आपके पास 45 हो जाएगा। 60 डिग्री में से माइनस फिफ्टीन डिग्री करें तो 45 डिग्री हो जाएगा। यानी 30 और 60 डिग्री का हाफ करना है तो आपके पास जो है 45 डिग्री का एंगल आ जाएगा। कैसे आप करेंगे, हम 30 डिग्री और 60 डिग्री के एंगल दोनों को यहाँ पे रखते हैं। ये आपका, अब ये जो है आपका 30 डिग्री का एंगल है, ये आपका 60 डिग्री का एंगल है, ठीक है। तो एक आर्क जो है आप compass अपनी मुनासिब सी ओपन कर लें, ठीक है, जैसे कि मैंने की हुई है, और आप एक आर्क यहाँ पे लगा लें, ठीक है, ये 60 डिग्री के ऊपर रख के लगाई है, और एक आर्क जो है आप इधर 30 डिग्री के एंगल पर रख के लगा लें। दोनों का बाइसेक्ट करना ज़रूरी है, ठीक है, जिस तरह ये बाइसेक्ट कर रही हैं, ये आपकी बाइसेक्ट कर रही हैं, इसको अगर लाइन बी पॉइंट से मिला देते हैं तो ये आपका 45 डिग्री का जो एंगल है वो भी बन जाएगा। ये आप देखिए मैं मिलाने लगा हूँ, ये आपका 45 डिग्री का जो एंगल है ये आपका बन गया। यहाँ से लेके यहाँ तक जो एंगल है ये आपके पास अब 45 डिग्री का एंगल है। इसको मेजर कर लेते हैं एक दफ़ा, ठीक है, ए बी सी, इसका नाम जो है अब डी रख सकते हैं। कैसे मेजर करेंगे, मेजर करके चेक कर लें कि हमारे पास ये 45 डिग्री का एंगल ही आ रहा है। ये देख सकते हैं आप 40 डिग्री और प्लस 50 डिग्री, यानी 40 डिग्री और 50 डिग्री के दरमियान जो एक थोड़ी सी बड़ी लाइन होती है प्रोटेक्टर के ऊपर, वो आपके पास 45 डिग्री की है। तो ये हमारे पास बिल्कुल एग्जैक्ट जो मेजरमेंट आ गई है फोर्टी 45 डिग्री की, तो हमारा 45 डिग्री का भी एंगल आ गया। अब अगर 15 डिग्री का एंगल ड्रा करना चाहते हैं, ठीक है, 15 डिग्री का एंगल भी 30 डिग्री के एंगल को बाइसेक्ट करेंगे तो 15 डिग्री का एंगल भी ड्रा करना आप सीख जाएंगे। तो आज की वीडियो हमने वीडियो में 30 डिग्री का एंगल, ठीक है, और 45 डिग्री का एंगल बनाना सीखे by using ruler and compass. अब आपकी असाइनमेंट है या आपका टास्क है कि आपने 15 डिग्री का एक एंगल ड्रा करना है इसी रूलर और compass के ज़रिए। वीडियो अगर अच्छी लगी है इसको लाइक कर दें, शेयर कर दें। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।